सो, आज की इस video par main aapko dikhane wala hu kaise aap capcut application में इस तरह का ग्लोइंग टेक्स्ट इफेक्ट क्रिएट कर सकते हो जो कि देखने में बिल्कुल आफ्टर इफेक्ट जैसा लगता है। तो इन बातों में टाइम वेस्ट ना करते हुए अपने ट्यूटोरियल को स्टार्ट कर लेते। और मैं आपको बता देना चाहता हूँ इस टाइप का टेक्स्ट इफेक्ट आजकल reels video and shorts video में बहुत ही वायरल हो रही। आप भी इस टाइप का टेक्स्ट इफेक्ट अपने वीडियोस पे अप्लाई कर सकते हो सो डेट कि आपकी वीडियो भी देखने में काफ़ी प्रोफेशनल लगे। तो अब हम अपनी वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो टेक्स्ट इफेक्ट हम क्रिएट करने वाले हैं capcut एप्लीकेशन में। एंड capcut के बारे में आपको एक चीज़ पता होगा, इसे यूज करने से पहले हमें किसी वीपीएन से कनेक्ट होना पड़ता है। तो मैं यहाँ पे सुपर वीपीएन को ओपन करके कनेक्ट कर ले रहा हूँ। आपके पास जो वीपीएन होगा आप उसे ओपन करके कनेक्ट कर लेना, ठीक है। अगर वीपीएन नहीं है तो प्ले स्टोर से जाके आप वीपीएन को इंस्टॉल कर सकते हो। ओके, then capcut को आप ओपन करना, उसके बाद न्यू प्रोजेक्ट के ऊपर आपको क्लिक करना होगा और यहाँ से आपको अपना वीडियो या फिर अपना फोटो जिसके ऊपर भी ये इफेक्ट आप अप्लाई करना चाहोगे उसे जस्ट यहाँ से सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक वीडियो को सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड उसके बाद ऐड कर लेते हैं, ठीक है। तो आपको वीडियो को ऐड कर लेना है। अगर नया वाला capcut आप यूज़ करोगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा, ठीक है। ये नॉर्मल हो जाएगा। अब उसके बाद इस टाइप का टेक्स्ट इफेक्ट बनाने के लिए आपको ज़्यादा इसमें मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सबसे पहले आप यहाँ पे ऑडियो के ऊपर क्लिक करो, साउंड के ऊपर क्लिक करो एंड यहाँ पे कुछ ऑडियो या फिर कोई लिरिक्स या फिर कोई सॉन्ग को ऐड कर लेना ताकि उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे टेक्स्ट को लिख सको, ठीक है। तो जस्ट फाइल के ऊपर क्लिक करना है, फ्रॉम डिवाइस के ऊपर क्लिक करके यहाँ से आपको एक कोई सा म्यूजिक सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि मैं इस वाले सॉन्ग को सेलेक्ट कर ले रहा हूँ एंड ये ऐड हो चुका है, ठीक है। सॉन्ग ऐड हो जाए उसके बाद आपको जस्ट यहाँ पे टेक्स्ट को लिखना है, सॉन्ग के अकॉर्डिंग जो लिरिक्स होगा, जो भी कुछ होगा या फिर जो भी आप टेक्स्ट लिखना चाहते हो उस टेक्स्ट को आप यहाँ पे लिख सकते हो, ठीक है। अगर आप कोई कोट्स लिख रहे हो, ठीक है, तो कोट्स को आप लिख सकते हो, या फिर अगर आप कोई म्यूजिक का लिरिक्स लिख रहे हो तो उसे आप लिख सकते हो, ठीक है। तो जस्ट टेक्स्ट के ऊपर आपको क्लिक करना है, ऐड टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आप जो वर्ड लिखना चाहोगे उसे आप यहाँ पे लिख सकते हो। मैं यहाँ पे एक कोट्स आपको लिख के दिखाने वाला हूँ, ठीक है। You become dangerous when you learn how to control your emotion, ठीक है। ये वाला कोट्स में लिखने वाला, तो जस्ट you become लिख देते हैं क्योंकि डेंजरस जो है वो थोड़ा सा हाईलाइटिंग वर्ड है तो उसे रेड कलर में रखेंगे, ठीक है। इसे वाइट में रख लेते हैं। उसके बाद फॉन्ट के ऊपर आपको क्लिक करना, यहाँ पे काफ़ी सारे आपको फॉन्ट्स देखने को मिलेंगे। इनमें से थोड़ा जो बोल्ड फॉन्ट होगा ना उसे आप यूज़ करना, जैसे कि ये वाला, और भी यहाँ पे काफ़ी सारे आपको फॉन्ट्स मिल जाते हैं। तो जो थोड़ा बोल्ड हो और जो देखने में अच्छा लगे, फॉर एग्जांपल ये गॉथम, ठीक है, इसे आप यूज़ कर सकते हो। उसके बाद आपको स्टाइल के ऊपर जाना है। स्टाइल में जाने के बाद आपको यहाँ पे एक ग्लो का इफेक्ट मिल रहा होगा, ठीक है, या फिर ये बोलो कैटेगरी मिल रहा होगा।
इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करोगे देन स्टार्टिंग में जो ग्लो इफेक्ट मिलेगा ना, इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद इसका इंटेंसिटी को आपको जस्ट यहाँ से कंट्रोल करना है, मतलब जितना आप रखना चाहोगे उतना आप सेलेक्ट आउट कर देना। उसके बाद रेंज को भी आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो जितना आपको रिक्वायर्ड होगा, ठीक है। तो इंटेंसिटी को थोड़ा सा हम कम करते हैं और रेंज को थोड़ा सा बढ़ा देते हैं तो काफ़ी बेटर लग रहा है, ठीक है। तो इतना आपको कर देना है। उसके बाद अगर आप चाहो तो यहाँ पे बोल्ड में जाके जस्ट इसे और बोल्ड कर सकते हो अपने टेक्स्ट को, ठीक है, कर देना। उसके बाद आपको डन कर देना है। देन जहाँ आप रखना चाहोगे वहाँ पे आप इसे पुट कर सकते हो। और मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, जब आप इस तरीके का ग्लो इफेक्ट बनाओ ना तो आपकी वीडियो जो बैकग्राउंड में हो वो ब्लैक रहेगी ना तो काफ़ी अच्छा लगेगा, ठीक है। तो इसलिए हम अपनी वीडियो के ऊपर क्लिक करते हैं एंड यहाँ पे एडजस्ट में जाके जस्ट इसका सेचुरेशन को जीरो कर देते हैं एंड कॉन्ट्रास्ट को इंक्रीज करके थोड़ा सा ब्राइटनेस कम कर देते हैं सो that कि ये ब्लैक हो जाए। देन डन कर देना है, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये ज़्यादा क्लियरली हमारा टेक्स्ट दिख रहा है और अच्छा भी लग रहा है, ओके। तो ये काम आप ज़रूर से कर देना। देन टेक्स्ट को आपको अच्छे तरीके से एडजस्ट कर देना है, ठीक है। साइज को थोड़ा छोटा कर देते हैं। उसके बाद यू बिकम, अब नेक्स्ट जो है हमारे डेंजरस है, ठीक है। तो उसे भी लिखने के लिए आप क्या करो ना, इसी के ऊपर क्लिक करो और यहाँ से स्क्रॉल करके कॉपी कर देना, ठीक है। कॉपी करने के बाद जस्ट आपको यहाँ पे स्टाइल के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से इसे आपको इरेज कर देना है और डेंजरस इस बार लिख देना है, ठीक है। या फिर जो भी आपका लिरिक्स होगा, लिरिक्स में जो भी हाईलाइटिंग वर्ड होगा उसे आप लिख देना। उसके बाद यहाँ पर स्टाइल के ऊपर जाके सबसे पहले तो टेक्स्ट का कलर आप चेंज करो, जैसे कि ये वाला हम रख देते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको ग्लो में जाना है और यहाँ पे ग्लो में भी सेम कलर को सेलेक्ट कर लेना है और जस्ट इसे यहाँ पे आपको एडजस्ट कर देना है, ठीक है। देन डन कर देना। तो आप देख सकते हो ये जो टेक्स्ट इफेक्ट वो ऐड हो गया, बट यार हमने यहाँ पे टेक्स्ट को कैपिटल लेटर में नहीं लिखा है। और मैं आपको बता देना चाहता हूँ कैपिटल लेटर में लिखोगे ना तो अच्छा रहेगा, ठीक है। तो इसलिए इसके ऊपर क्लिक करते हैं, स्टाइल के ऊपर जाके जस्ट इसे इरेज करके कैपिटल लेटर में लिख देते हैं, ओके। देन डन कर देना है और अच्छे तरीके से यहाँ पे एडजस्ट कर लेना है। तो अब इनमें एनिमेशन ऐड करने के लिए सबसे पहले आप यू बिकम मीन्स स्टार्टिंग में जो आपका लिरिक्स होगा या फिर टेक्स्ट होगा उसके ऊपर क्लिक करना, उसके बाद एनिमेशन के ऊपर क्लिक करना। काफ़ी सारे आपको यहाँ पे एनिमेशन से देखने को मिल जाते हैं। नॉर्मल से एनिमेशन यूज़ करोगे ना तो अच्छा लगेगा, जैसे कि फेड या फिर टाइप, ठीक है। तो ये वाले अच्छे लगते हैं। सो यहाँ पे हम फेड इन को सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद आपको जस्ट इसका जो ड्यूरेशन है ना उसे कम कर देना है, zero point four second better रहेगा, तो इसे सेलेक्ट कर लो। उसके बाद एडजस्ट मोर पे क्लिक करके बाई वर्ड कर देना, ठीक है। तो एक एक वर्ड करके आएगा जो कि अच्छा लगता है, ठीक है। देन आपको डन कर देना है। अब जहाँ पे आपका ये फर्स्ट वाला आ जाएगा यू बिकम यहाँ तक आ चुका, उसके बाद आपको सेकेंड वाले वर्ड को रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे जाते हैं और बाकी वाले पार्ट को ट्रिम कर देंगे, ओके। देन सेकेंड वर्ड के ऊपर आपको क्लिक करना, देन एनिमेशन में जाके इसका भी एनिमेशन फेड ही सेलेक्ट कर लेना।
इसका भी ड्यूरेशन डिक्रीज करके 0.4 सेकंड करके जस्ट डन कर देना है, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे ये जो है वो टेक्स्ट एनिमेशन भी ऐड हो गया। ओके, अब उसके बाद जो नेक्स्ट आपका लिरिक्स होगा या फिर जो नेक्स्ट टेक्स्ट होगा उसे आपको लिखना है। तो लिखने का तरीका बिल्कुल सेम होगा, आप इसके ऊपर क्लिक करो, उसके बाद जस्ट यहाँ पे कॉपी कर लो। कॉपी करने के बाद आगे आपको लेके आ जाना है। देन जो नेक्स्ट आपका लिरिक्स होगा या फिर आपका कोट्स होगा उसे आपको लिखना है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे क्लिक करते हैं, स्टाइल के ऊपर आप चले जाना एंड यहाँ पे नेक्स्ट लिख देना। देन उसके बाद कुछ चीज़ें आप चेंज करना चाहते हो जैसे कि कलर ये सब, तो स्टाइल पे आप जाके जस्ट यहाँ से कलर को चेंज कर सकते हो। ग्लो इफेक्ट में जाके आप ग्लोइंग कलर को चेंज कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको इसका इंटेंसिटी बढ़ाना है तो यहाँ से आप इसका इंटेंसिटी बढ़ा सकते हो। ग्लो इफेक्ट का रेंज अगर बढ़ाना है तो रेंज भी आप बढ़ा सकते हो कुछ इस तरीके का, ठीक है। तो अपने अकॉर्डिंग फुल्ली आप इसे कस्टमाइज करके यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हो जैसा आपको सही लगता है। और मैं आपको बता देना चाहता हूँ जो ट्रेंड पे है ना उसमें इंटेंसिटी थोड़ा सा कम रहता है और रेंज पूरा मैक्स रहता है, ठीक है। तो इस तरीके से आप बना सकते हो। देन डन कर देना, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो हमारा जो टेक्स्ट है वो ऐड हो चुका है। इसमें कैसे एनिमेशन डालना है, कैसे इसमें आपको ग्लो इफेक्ट ऐड करना है, सारा मैंने आपको बता दिया है। तो आराम से आप यहाँ पे अपना जो पूरा लिरिक्स होगा उसे आप लिख लेना। मैंने आपको स्टेप बता दिया कि हाँ इस तरीके से करके बनता है, आप बना लेना खुद से पूरा कंप्लीट, ठीक है। मैंने यहाँ पे एक कंप्लीट बना के भी रखा हुआ था, जब मैं ट्राई कर रहा था तो उस समय मैंने इसे क्रिएट किया था, ये वाला, ठीक है। देख सकते हो बिल्कुल सेम चीज़ें मैंने यहाँ पे किया है, जस्ट वही है एनिमेशन इस तरीके का और टेक्स्ट भी वही सेम वाला है, ठीक है। तो आप यहाँ पे इस तरीके से इसे जस्ट क्रिएट कर लेना। <laughs> मैंने यहाँ पे आपको स्टेप्स सारा बता दिया है क्रिएट करके। उसके बाद आपको जस्ट यहाँ क्लिक करना है, फ्रेम रेट को सिर्फ बढ़ा के एक्सपोर्ट कर देना, ठीक है। तो अच्छे क्वालिटी में एक्सपोर्ट हो जाएगा। आई होप आपको हर एक स्टेप पता चल चुका है। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।